Hello friends, welcome back to my channel Preeti Priya. तो फ्रेंड्स, आज प्रीति के किचन में क्या बन रहा है वो भी बिल्कुल न्यू रेसिपी, क्योंकि ये अभी शिवरात्रि आने वाला है, होली आने वाले हैं, बहुत सारे त्यौहार आने वाले हैं जो आप व्रत में भी इसे आप खा सकते हैं। तो बिल्कुल न्यू रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसमें ना तो आपको गैस जलाने की ज़रूरत है, ना दूध की ज़रूरत है, ना तो कस्टर्ड पाउडर की ज़रूरत है। बस ज़रूरत है तो एक गिलास पानी का। तो बस फ्रेंड्स, एक गिलास पानी से आज मैं बनाने जा रही हूँ पूरे परिवार के लिए कस्टर्ड पाउडर। तो देखिए, देख करके कितना ही यम्मी लग रहा है ना, कोई कह ही नहीं सकता है कि ये बना कैसे बिना दूध बिना कस्टर्ड पाउडर के। तो जी हाँ फ्रेंड्स, तो इसके लिए आप क्यों टेंशन लेते हो, मैं हूँ ना। तो चलिए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल इंस्टेंट रेसिपी शेयर कर रही हूँ कि जब कभी दिल करे बनाइए, खाइए और पूरे परिवार एंजॉय कीजिए। और काफ़ी हेल्दी है तो बच्चों को भी दे सकते हैं जब दिल करे तब। तो चलिए इसके लिए मैं क्या-क्या सामग्री ली हूँ, तो 10 से 11 बादाम ली हूँ, 10 से 11 काजू के पीस है और एक कटोरी मखाना ली हूँ। तो ये तीनों चीज़ को ले करके पहले मैं पानी से भिगो देती हूँ। भिगोने के लिए जो पानी ली हूँ वो बिल्कुल नॉर्मल पानी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर नॉर्मल पानी से भिगो करके आधा घंटा के लिए रख देते हैं। आधा घंटा में बहुत अच्छे से फूल जाएगा क्योंकि बादाम को थोड़ा सा भीगने में टाइम लगता है। तो चलिए अब यहाँ पे आधा घंटा बाद दिखा रही हूँ कितना अच्छा से सारे मखाने फूल गए हैं। और देखिए अब इसको क्या करना है, बहुत ही इंस्टेंट ये रेसिपी है फ्रेंड्स, बिल्कुल दो मिनट में बनने वाली है, सिर्फ पहले से भिगो कर रख दे। तो चलिए इसके छिलके उतार लेती हूँ। और आज की जो कस्टर्ड रेसिपी है इसमें काजू, बादाम, मखाना ये सब बिल्कुल कंपलसरी है फ्रेंड्स, इसके बिना नहीं बनेगा और इससे स्वाद भी बहुत ज़्यादा आएगा। यानी कि आप एक गिलास या एक कटोरी भी बच्चे को दे देते हैं ना तो पूरा दिन आपको टेंशन नहीं है कि आज हेल्दी खाना मेरा बच्चा नहीं खाया है। या कोई भी बड़े को खाना है तो भी कभी भी बना के खा सकते हैं, इसे व्रत में भी खा सकते हैं, अदरवाइज कोई फेस्टिवल हो उसमें भी बना सकते हैं, कोई मेहमान आ रहे हो तो झटपट ये बनने वाली ये कस्टर्ड रेसिपी है। तो चलिए सारे बादाम, काजू और मखाना को मैं मिक्सी के जार में डाल दी हूँ। कस्टर्ड है तो थोड़ा मीठा खाना तो बनता है, तो मैं इसमें दो चम्मच गुड़ पाउडर का यूज कर रही हूँ। आप चाहें तो चीनी का भी यूज कर सकते हैं, स्वाद के हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे गुड़ पाउडर भी डाल दी। अब इसमें चार पाँच इलायची के दाने डाल दी हूँ। इलायची के दाने डालने से फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अब यहाँ पे जो मैं डाल रही हूँ तो यहाँ पे चार टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ मिल्क पाउडर। तो मिल्क पाउडर तो फ्रेंड्स यहाँ पे मिल्क पाउडर देने से आपका जो कस्टर्ड है बहुत अच्छा तैयार होगा और इसमें थिकनेस भी आएगी और बिल्कुल आपको ये फील नहीं होगा कि इसमें दूध की मात्रा बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ पे चार चम्मच मिल्क पाउडर डाली हूँ और बस फ्रेंड्स इसमें एक गिलास पानी डाल करके इसका एक पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो चलिए मिक्सी में चला करके इसे बाद में आपको दिखाती हूँ कि देखिए कितना क्रीमी टेक्सचर का ये तैयार हुआ है। और यहाँ पे थोड़े थोड़े ना मखाने के जो पीस है हल्के हल्के ऊपर में दिख रहे होंगे। तो ये जब आप खाओगे ना तो जब मुँह में आएगा तो घुलेगा फ्रेंड्स और बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए अब कस्टर्ड तो बिल्कुल दो मिनट का ही है। तो अब ये कस्टर्ड बिल्कुल रेडी है। अब इसमें मनचाहा फ्रूट डाल करके खाइए और एंजॉय कीजिए। अगर ठंडा खाना हो तो आप इसे फ्रिज में भी कुछ देर रख सकते हैं। तो अभी फ्रेंड्स शिवरात्रि आने वाला है तो ये भोले बाबा को प्रसाद के रूप में भी चढ़ा सकते हैं। उसके बाद खुद ग्रहण कर सकते हैं। एक कटोरी खा लोगे, पूरे दिन आपको एनर्जी बनी रहेगी। और होली आने वाला है तो होली में भी आप बना सकते हो। तो यहाँ पे मेरे घर में जो फ्रूट अवेलेबल था वो यहाँ पे ली हूँ। मैंगो है, ग्रेप्स है, अनार है और एप्पल है। तो जो भी फ्रूट आपके घर में हो वो आप ले लीजिए और सारे इसमें ऐड कर लेते हैं और मिक्स कर लेते हैं। तो है ना है ना, बिना ताम झाम के ये कस्टर्ड बिल्कुल रेडी हो गया है। इसमें गैस जलाने की भी ज़रूरत नहीं है, ना दूध की ज़रूरत है, ना कस्टर्ड पाउडर की ज़रूरत है। बहुत ही यूनिक रेसिपी तैयार हो गई है और काफ़ी हेल्दी भी है और कभी भी कोई फास्ट हो उसमें भी बना करके खा सकते हैं, क्योंकि कोई भी इसमें ऐसा चीज़ नहीं है कि जो आप व्रत में नहीं खा सकते हो। तो देख करके ही हर किसी के मुंह में पानी ज़रूर आ रहा होगा कि कब हमें एक कटोरी मिले। तो फ्रेंड्स पक्का बताना कि आप लोग को कैसा लगा, मन कर रहा है ना खाने का। तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी से इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए और Preeti Priya के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलूंगी, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.